हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं शेयर करने वाली हूँ कटहल की टेस्टी सब्जी, जिसे कटहल खाना पसंद नहीं है वो भी खाने लग जाएगा जब आप एक बार इस तरह से कटहल की सब्जी बनाओगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने ली है आधा केजी कटहल। कटहल को हमें थोड़े से मोटे पीस में कट कर लेना है और जब हम इसको कट करते हैं तो बहुत ही जल्दी ये हाथों से चिपकने लग जाती है। तो इससे बचने के लिए हमें हाथों को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेना है। जिस चाकू से हम इसको कट कर रहे हैं उसमें भी हमें अच्छे से ऑयल लगा लेना है। तो ऑयल आपको सरसों का ही लेना है। अगर आप कटहल को इस तरह से कट करते हो तो बहुत ही इजीली ये कट हो जाती है। और अब हम लेंगे एक बड़ी प्याज, सात से आठ लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा अदरक, दो से तीन चम्मच पानी डाल के इसको हमें ग्राइंड कर लेना है। एक टमाटर लिया है जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच भर के हम ऑयल डाल देंगे। तो मैंने सरसों का ऑयल लिया है क्योंकि सरसों के तेल में ही कटहल की सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। बस इसको हमें अच्छे से गरम कर लेना है और इसमें हमें कटहल को फ्राई कर लेना है। तो फ्राई करने से कटहल की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और अभी आप देखिएगा कि कितनी जल्दी ये सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। तो हम कटहल को बॉईल नहीं करेंगे, बिना बॉईल किए ही हम कटहल की सब्ज़ी बनाएंगे, फिर भी ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बहुत ही जल्दी ये बनेगी। तो बस अब हमें इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो गैस को हमें लो टू मीडियम रखना है और लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें कटहल को फ्राई करना है। कढ़ाई में एक बार में जितनी कटहल अच्छे से फ्राई हो सके उतनी ही हमें इसमें डालना है और बाकी की बची हुई कटहल हम बाद में फ्राई करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से ये फ्राई हो चुकी है। ज़्यादा हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस इतना ही हमें इसको फ्राई करना है। अब जो कटहल बची हुई है उसे भी हमें इसी तरह से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए ये भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो इसी ऑयल में हमें थोड़ा सा ऑयल और ऐड करना है, क्योंकि जब हम कटहल की सब्ज़ी बनाते हैं तो कटहल की सब्ज़ी में थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डलता है। बस इसको अच्छे से गरम करना है। आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई, थोड़ी सी हींग हमें इसमें डाल देना है।
और हमने जो पेस्ट बना के रखा हुआ था उसे हमें इसमें डाल देना है और इसको हमें अच्छे से भून लेना है, क्योंकि हमने इसमें लहसुन और प्याज का यूज किया है। तो लहसुन और प्याज को हमें पहले अच्छे से भून लेना है ताकि सब्जी टेस्टी बने, क्योंकि लहसुन और प्याज पहले अच्छे से भून जाते हैं तो सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बस पाँच से सात मिनट के लिए हमें इसको भून लेना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर और इतना ही हमें इसमें धनिया पाउडर डाल देना है। थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। बस अब हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। तो मसाले को हमें अच्छे से पका लेना है, क्योंकि मसाला जब अच्छे से पक जाता है तभी सब्जी टेस्टी बनती है। एक चम्मच हम इसमें नमक भी डाल देते हैं और एक चम्मच ही हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। तो बस इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और मसाले को हमें अच्छे से ढक कर पका लेना है ताकि ऑयल अच्छे से सेपरेट हो सके। तो ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है और आप इसका कलर भी देख सकते हो कि ऑयल भी अच्छे से सेपरेट हो चुका है और कलर भी इसका चेंज हो चुका है। अब हम इसमें कटहल डाल देंगे और कटहल को मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि मसाले में हमने नमक भी डाला हुआ है तो नमक कटहल में अच्छे से मिक्स हो सके। तो इसके लिए हम इसको ढक देंगे। पाँच मिनट के लिए हमें इसको ढक देना है। और ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम पानी। तो एक गिलास मैंने इसमें गरम पानी डाल दिया है। पानी का आपको ख़ास ध्यान रखना है कि कटहल की सब्ज़ी में आपको गर्म पानी ही यूज करना है। अगर आपने ठंडा पानी डाल दिया तो सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा और सब्ज़ी को पकने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा। अब हम इसको ढककर पका लेते हैं ताकि कटहल अच्छे से सॉफ्ट हो सके। तो ये देखिए कटहल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, आपको देखकर ही पता लग रहा होगा। फिर भी हम इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुकी है और भी हम चेक कर लेंगे।
तो ये देखिए, बहुत ही अच्छे से कटहल पक चुकी है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर हमें सबसे लास्ट में ही डालना है। टमाटर बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको टमाटर कटहल की सब्ज़ी में पसंद हो तो आप ऐड कर सकते हो, नहीं तो आप इसमें अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। टमाटर को हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो ये देखिए, टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और कटहल की टेस्टी सब्ज़ी भी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इस सब्ज़ी में गरम मसाला पसंद हो तो आप इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने इसमें गरम मसाला ऐड नहीं किया है। और ये देखिए, इसका टेक्सचर आप देखिए कि ये कितनी टेस्टी बनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।